नमस्कार, Next9news देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। पाकिस्तान से अचानक भारत लौटी अंजू कई बड़े खुलासे करती हुई नजर आ रही है। उनतीस नवंबर को जब अंजू आई तो हर किसी को लगा कि वो अब कभी पाकिस्तान नहीं जाएगी, लेकिन अंजू को लेकर और भी कई तरह की खबरें सामने आने लगी, जिनके बाद देखा गया कि अंजू काफी ज्यादा गुस्सा हो गई और उन तमाम खबरों पर विराम लगाने के लिए अब अंजू बाहर आ चुकी है। वो तमाम सवालों के जवाब दे रही है। हाल ही में एक बड़े न्यूज चैनल को इंटरव्यू देते हुए अंजू ने उन सभी सवालों के जवाब दे डाले जो सवाल लगातार जनता पूछ रही थी। अंजू का आखिरकार अगला कदम क्या रहेगा, अरविंद के साथ उसके रिश्ते कैसे हैं, क्यों वो पाकिस्तान गई और अगर नसरुल्लाह के साथ इतने ज्यादा खुश है तो फिर लगातार नसरुल्लाह संग उसके तलाक की बातें क्यों कही जा रही हैं। तो दरअसल आपको बता दें कि इस सवाल के जवाब में अंजू ने साफ तौर पर कहा कि यह सच है कि अरविंद के साथ कुछ अनबन थी, कुछ नाराजगियां थी, जिसके चलते वो अपने फेसबुक फ्रेंड नसरुल्लाह को पसंद करने लगी और वो उसे उतना पसंद आ गया कि वो उससे मिलने के लिए पाकिस्तान चली गई। इस दौरान नसरुल्लाह ने अंजू से शादी करने का ऑफर उसके सामने रखा और तब अंजू इतने ज्यादा गुस्से में थी कि उसने उस ऑफर को मान भी लिया। चार महीने पाकिस्तान में बिताने के बाद अंजू को यह महसूस हुआ कि वो अभी भी अरविंद से प्यार करती है। न्यूज चैनल को इंटरव्यू देते हुए अंजू ने साफ तौर पर कहा कि उसके और नसरुल्लाह के बीच सब कुछ ठीक है, उसे कोई परेशानी नहीं हुई। भारत आने की वजह उसकी ममता है, बच्चों से मिलने आई है, लेकिन अरविंद के लिए आज भी उसकी फीलिंग्स वैसी ही हैं। ये सवाल का जवाब काफी ज्यादा हैरान कर देने वाला है कि अब अंजू के मन में आखिरकार चल क्या रहा है। क्या वो एक समय में अपने दोनों पतियों के साथ रहने का मन बना रही है? क्योंकि आपको बता दें कि अंजू ने अपने बयान में यह भी कहा कि अब जल्द ही नसरुल्लाह भी भारत आने वाला है। नसरुल्लाह जो है वो लगातार वीजा, वीजा के लिए अप्लाई कर रहा है और जैसे ही नसरुल्लाह को वीजा मिल जाएगा वो पाकिस्तान से भारत आ जाएगा। ऐसे में सवाल ये बनता है कि आखिरकार अगर भारतीय कानून के हिसाब से देखा जाए, संविधान के हिसाब से देखा जाए, तो क्या अंजू को इजाजत है एक साथ अपने दोनों पतियों के साथ रहने की कानूनी तौर पर? ये सवाल काफी ज्यादा अहम हो जाता है और शायद इसीलिए अंजू ने अपने एक वकील, अपने लिए एक वकील को भी चुना जो इस दुविधा से निकलने में उसकी मदद कर सके। तो अंजू ने तमाम सवालों के जवाब दे दिए हैं, लगातार वो बयान देती हुई नजर आ रही है। अंजू से जुड़ा और भी अगर कोई बड़ा अपडेट आएगा तो वो भी हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे, लेकिन फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें Next9news के साथ।